Hello everyone, welcome back to the Hp Amit Education, जो प्रोवाइड करवाता है आपको डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के लिए ऑनलाइन क्लासेस। अपनी वीडियोस में हम बीएड जो PGT का सिलेबस है उसको डिस्कस कर रहे थे, जिसमें से हमने नॉलेज और Vedic Education सिस्टम जो है उसको डिस्कस कर लिया है। नॉलेज के MCQs हम पहले ही प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप playlist में जाकर के चेक कर सकते हैं। आज हम Vedic Education सिस्टम से रिलेटेड जो MCQs है उसको डिस्कस करेंगे। आप चाहें तो अपना टेस्ट लगा सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में भी अगर आपको आंसर पता है तो क्वेश्चन के आंसर्स लिख सकते हैं। क्वेश्चन को और ज़्यादा समझने के लिए आप वीडियो को पॉज करके भी क्वेश्चन को समझ सकते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, वैदिक काल में शिक्षा का प्रारंभ कहाँ से होता था? तो Vedic Education जो थी उसका आरंभ कहाँ से हो जाता था? ऑप्शन नंबर एक है गुरुकुल से, ऑप्शन नंबर दो है समाज से, ऑप्शन नंबर तीन है परिवार से, ऑप्शन नंबर फोर है कोई नहीं। तो वैदिक कालीन जो एजुकेशन थी हमने देखा था कि वो फैमिली से ही शुरू हो जाती थी, परिवार से ही शुरू हो जाती थी। जो प्रारंभिक शिक्षा थी वो बच्चे को परिवार से ही शुरू हो जाती थी। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर थ्री, परिवार से। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, वैदिक काल में शिक्षा शिक्षा से जुड़ा संस्कार कौन है? कौन सा ऐसा रिचुअल है, संस्कार है जो कि वैदिक काल में शिक्षा के लिए किया जाता था? तो ऑप्शन नंबर वन है उपनयन संस्कार, ऑप्शन नंबर टू समावर्तन संस्कार, ऑप्शन नंबर थ्री विद्या प्रारंभ संस्कार, या ऑप्शन नंबर फोर उपरोक्त सभी। तो ये तीनों के तीनों संस्कार जो हैं वो वैदिक काल में यूज़ किए जाते थे शिक्षा के लिए। उपनयन संस्कार भी बच्चे का किया जाता था, समावर्तन संस्कार भी बच्चे का किया जाता था और विद्यारंभ संस्कार भी बच्चे का किया जाता था। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसमें राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, उपनयन संस्कार कहाँ किया जाता था? तो वो जो उपनयन संस्कार है शिक्षा से जुड़ा हुआ वो कहाँ पर किया जाता था? ऑप्शन नंबर एक है परिवार में, ऑप्शन नंबर दो है गुरुकुल में, ऑप्शन नंबर तीन है मंदिरों में, या ऑप्शन नंबर फोर है महलों में। तो इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर टू गुरुकुलों में। गुरुकुलों में गुरुओं के द्वारा जो है वो उपनयन संस्कार बच्चे का किया जाता है। जब बच्चे की एडमिशन गुरुकुल में होती है तो उसका पहले जाकर के उपनयन संस्कार जो है वो गुरुकुलों में गुरुओं द्वारा किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समावर्तन संस्कार कहाँ किया जाता था? तो जो समावर्तन संस्कार है ऑप्शन नंबर एक परिवार में किया जाता था, ऑप्शन नंबर टू गुरुकुलों में किया जाता था, ऑप्शन नंबर थ्री मंदिरों में किया जाता था, या ऑप्शन नंबर फोर महलों में किया जाता था। तो जो समावर्तन संस्कार है वो भी एजुकेशन से जुड़ा हुआ एक संस्कार है जो कि गुरुकुलों में ही किया जाता था। तो उपनयन और क्वेश्चन नंबर थर्ड और फोर्थ जो दोनों संस्कार हैं इनमें वो दोनों गुरुकुलों में किए जाते थे, लेकिन टाइम पीरियड अलग रहता था। उपनयन संस्कार स्टार्टिंग में किया जाता था जब बच्चा एडमिशन गुरुकुल में लेता था, और समावर्तन संस्कार उस जब वो पूरी एजुकेशन लेकर के गुरुकुल से निकलने वाला होता था तब किया जाता था समावर्तन संस्कार। तो ऑप्शन नंबर टू इसमें राइट रहेगा, गुरुकुल में किया जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक शिक्षा वैदिक काल की कहाँ दी जाती थी? तो प्राथमिक शिक्षा महलों में दी जाती थी, गुरुकुलों में दी जाती थी, मंदिरों में दी जाती थी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें ऑप्शन नंबर फोर राइट रहेगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि हमने पहले ही क्वेश्चन में देखा कि बच्चे की शिक्षा जो प्रारंभ है, यानी कि उसकी प्रारंभिक या प्राथमिक शिक्षा जो है वो उसे परिवार में दी जाती थी। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसमें राइट रहेगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल की शिक्षा में कौन सी शिक्षा शामिल थी? तो वैदिक काल में किन किन चीज़ों की शिक्षा दी जाती थी? नंबर एक व्यवसायिकी शिक्षा, नंबर दो स्त्री शिक्षा, नंबर तीन युद्ध शिक्षा या उपरोक्त सभी। तो वैदिक काल एजुकेशन में हमने देखा है वैदिक पीरियड की कि व्यवसायिकी शिक्षा भी दी जाती थी, स्त्री शिक्षा थी, भले ही अच्छी नहीं थी, स्थिति सीमित थी, है ना, कुछ ही वर्गों की स्त्रियों को दी जाती थी, लेकिन फिर भी स्त्री शिक्षा थी उस टाइम पर। युद्ध शिक्षा भी दी जाती थी। तो इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर फोर, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट आता है, ऋग्वैदिक व्यवसायिकी शिक्षा किस पर आधारित होती थी? तो मैंने पहले भी बताया था कि वैदिक काल को हम दो टाइम पीरियड में पढ़ते हैं, ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक। ऋग्वैदिक में थोड़ा सा जो स्ट्रक्चर था एजुकेशन का वो अलग था, उत्तर वैदिक तक आते आते वो थोड़ा सा चेंज हो गया था। तो ऋग्वैदिक काल में, स्टार्टिंग के वैदिक काल में जो व्यवसायिकी शिक्षा थी वो कैसे दी जाती थी? ऑप्शन नंबर एक है योग्यता के आधार पर, ऑप्शन नंबर टू है कर्म के आधार पर, ऑप्शन नंबर थ्री है वर्ण के आधार पर, ऑप्शन नंबर फोर है उपरोक्त सभी। तो ऋग्वैदिक काल में जो बच्चे की कैपेबिलिटी होती थी, योग्यता होती थी, उसके आधार पर शिक्षा दी जाती थी। अगर कोई बच्चा है जो कि पढ़ने में बहुत अच्छा है, वो किसी भी कास्ट से, किसी भी वर्ण से आता हो, उसको वो एजुकेशन दी जाती थी। तो योग्यता के अनुसार ऑप्शन नंबर एक इसमें राइट रहेगा। ऋग्वैदिक काल में जो एजुकेशन थी वो योग्यता के आधार पर दी जाती थी, बाकी किसी भी कैटेगरी को इसमें नहीं दिया जा, देखा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, उत्तर वैदिक व्यवसायिकी शिक्षा किस पर आधारित थी? जब वैदिक काल का दूसरा टाइम पीरियड शुरू हो गया, उत्तर वैदिक जिसे कहा जाता है, तो एजुकेशन का जो व्यवसायिकी शिक्षा का जो आधार था वो चेंज हो गया। वो क्या बन गया? नंबर एक, योग्यता व क्षमता के आधार पर, नंबर टू, वर्ण व्यवस्था के आधार पर, नंबर तीन, सामाजिक स्थिति के आधार पर, नंबर फोर, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें ऑप्शन नंबर टू राइट रहेगा, वर्ण व्यवस्था के आधार पर। जब चार वर्ण हमारे आ जाते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, उत्तर वैदिक काल में आप किस तरह की व्यवसाय की शिक्षा लेंगे ये आपके वर्ण पर आधारित हो गया। ब्राह्मण पढ़ाई करेगा, क्षत्रिय को युद्ध शिक्षा दी जाएगी, वैश्य और शूद्र का जो जो काम है उनको वो वो व्यवसाय की शिक्षा दी जाएगी। अब यहाँ पर योग्यता का कोई भी स्थान नहीं रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, उपनयन संस्कार कौन करवाता है? तो उपनयन संस्कार जैसा कि हमने पहले पढ़ा शिक्षा से रिलेटेड है और स्टार्टिंग में ही गुरुकुल में ये किया जाता है। तो उपनयन संस्कार करवाता कौन है? ऑप्शन नंबर एक कुल पुरोहित, ऑप्शन नंबर टू परिवार के सदस्य, ऑप्शन नंबर थ्री राज परिवार के सदस्य, या फिर ऑप्शन नंबर फोर गुरुकुल के गुरु। तो उपनयन संस्कार गुरुकुल में होता है और गुरुकुल के गुरुओं के द्वारा ही जो है ये संस्कार करवाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो उसमें राइट रहेगा, गुरुकुल के गुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रारंभिक शिक्षा वैदिक काल में कितने वर्ष में शुरू हो जाती थी? प्रारंभिक या प्राथमिक शिक्षा जो थी वैदिक काल में वो कौन से साल से शुरू हो जाती थी? बच्चे की किस एज से शुरू हो जाती थी? चार वर्ष के बच्चे की शुरू हो जाती थी, पाँच वर्ष की शुरू हो जाती थी, आठ वर्ष के बच्चे की या बारह वर्ष के बच्चे की? तो ऑप्शन नंबर टू इसमें राइट रहेगा। पाँच वर्ष के बच्चा जब अपनी आयु पूरी कर लेता था या उसके आसपास होता था तो बच्चे की जो है प्रारंभिक शिक्षा जो कि घर में ही होती थी वो शुरू कर दी जाती थी वैदिक काल में। तो ऑप्शन नंबर टू इसमें राइट रहेगा, पाँच वर्ष से। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल में ब्राह्मण वर्ग के बच्चों की उच्च शिक्षा किस वर्ष में शुरू हो जाती थी? तो वैदिक काल में जो ब्राह्मण होते थे उनके बच्चों की शिक्षा दस वर्ष से शुरू हो जाती थी, बारह वर्ष से शुरू हो जाती थी, आठ वर्ष से शुरू हो जाती थी या फिर छः वर्ष से शुरू हो जाती थी। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है आठ वर्ष वो इसमें राइट रहेगा, क्योंकि ब्राह्मण वर्ग के बच्चे जो होते थे उन्हें आठ वर्ष पूरी होने पर ही उच्च शिक्षा के लिए गुरुकुलों में एडमिशन्स मिल जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल में शिक्षा का प्रशासन यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन कौन देखता था? ऑप्शन नंबर ए राज्य के अधिकारी, नंबर दो राजा स्वयं, ऑप्शन नंबर थ्री गुरुकुल के गुरु या नंबर फोर उपरोक्त सभी। तो वैदिक काल में जो शिक्षा का एडमिनिस्ट्रेशन होता था वो गुरुकुल के गुरु देखते थे। ऑप्शन नंबर तीन जो है वो इसमें राइट रहेगा। राज्य का या राजा का शिक्षा पर कोई भी अधिकार नहीं होता था, गुरुकुल के गुरु ही सारा का सारा एडमिनिस्ट्रेशन फाइनेंस जो था वो गुरुकुलों का और शिक्षा का देखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में शिक्षा की आय का साधन क्या था? कहाँ से पैसे आते थे? नंबर एक दान दक्षिणा से, नंबर दो शिष्यों द्वारा भिक्षा मांगना, नंबर तीन धनी लोगों द्वारा दान देना या नंबर फोर उपरोक्त सभी। तो ये सारे ही जो थे वो आय के साधन थे वैदिक काल की शिक्षा का। दान दक्षिणा देते थे, फिर गुरु दक्षिणा देते थे शिष्य, फिर शिष्यों द्वारा भिक्षा मांग कर लाई जाती थी गुरुकुलों को चलाने के लिए। धनी लोग या फिर राजा जो थे वो धन भी देते थे। तो ऑप्शन नंबर फोर इसमें राइट रहेगा, उपरोक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में शिक्षा के पाठ्यक्रम व शिक्षा के नियमों का निर्माण कौन करता था? तो जो करिकुलम होता था और एजुकेशन से रिलेटेड जो रूल बनते थे उनका निर्माण कौन करता था? गुरुओं द्वारा किया जाता था, राजा द्वारा किया जाता था, किसी समूह द्वारा किया जाता था या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो गुरु होते थे या गुरुओं का जो समूह होता था, कोई भी समूह नहीं, गुरु या गुरुओं का समूह, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर एक रहेगा गुरुओं द्वारा, या गुरुओं का समूह भी हो सकता है, कोई भी समूह नहीं होगा, गुरु या गुरुओं के समूह के द्वारा किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में शिक्षा का उद्देश्य क्या था, पर्पस क्या था शिक्षा देने का? ऑप्शन नंबर एक है वेदों का अध्ययन करना, ऑप्शन नंबर टू है जीवन कौशल की शिक्षा देना, शास्त्रों की शिक्षा देना या धर्म की शिक्षा देना। तो ये चारों के चारों ऑप्शन इसमें सही हैं, उपरोक्त सभी। वैदिक काल के शिक्षा का ये सारे के सारे क्या थे, पर्पस थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रारंभिक शिक्षा का पाठ्यक्रम क्या था? वैदिक काल में प्रारंभिक शिक्षा का पाठ्यक्रम या करिकुलम में क्या क्या चीज़ें जुड़ी हुई थी? तो ऑप्शन नंबर एक है भाषा, ऑप्शन नंबर दो है सामान्य गणना, ऑप्शन नंबर तीन है धार्मिक क्रियाएं और ऑप्शन नंबर चार है उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर फोर राइट रहेगा। जो प्रारंभिक एजुकेशन होती थी जो परिवार के द्वारा परिवार में ही शुरू हो जाती थी, उसमें भाषा भी सिखाई जाती थी, सामान्य गणना भी सिखाई जाती थी, धार्मिक क्रियाएं भी करवाई जाती थी बच्चों से, तो उपरोक्त सभी। नेक्स्ट आता है, वैदिक काल में उच्च शिक्षा के पाठ्यक्रम में क्या-क्या शामिल था? जब उच्च शिक्षा के लिए गुरुकुल में जाते थे तो क्या-क्या पाठ्यक्रम था? ऑप्शन नंबर एक है कर्मकांड या ज्योतिर्विज्ञान, ऑप्शन नंबर दो है राजनीतिक शास्त्र व न्यायशास्त्र, ऑप्शन नंबर थ्री है भूत या देव विद्या और ऑप्शन नंबर फोर है उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन नंबर फोर इसमें राइट रहेगा। उच्च शिक्षा में बहुत से सब्जेक्ट्स थे, ठीक है, कर्मकांड, ज्योतिर्विज्ञान, राजनीतिक शास्त्र, न्याय शास्त्र, भूत विद्या, देव विद्या, ब्रह्म विद्या, इतिहास, है ना, बहुत से सब्जेक्ट थे। उनमें से युद्ध विद्या होगी या कला कौशल हो गए, अपनी इच्छा अनुसार बच्चा कोई भी सब्जेक्ट चुन सकता था उच्च शिक्षा के लिए। ये सारे के सारे सब्जेक्ट या पाठ्यक्रम जो था उस टाइम पर शामिल था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल में अनुकरण विधि यानी कि इमिटेशन मेथड को और क्या कहा जाता था? तो व्याख्यान विधि कहा जाता था, कंठस्थ विधि कहा जाता था, प्रश्न उत्तर विधि कहा जाता था या फिर कहानी विधि कहा जाता था। तो ऑप्शन नंबर टू इसमें राइट रहेगा, कंठस्थ विधि। इमिटेशन मेथड को, अनुकरण विधि को और किस नाम से जाना जाता था? कंठस्थ विधि, जिसके द्वारा ज़्यादातर वेदों के जो मंत्र थे उनका उच्चारण सिखाया जाता था शिष्यों को। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल में सम्मेलनों में शिक्षा देने के लिए कौन सी शिक्षण विधि का प्रयोग किया जाता था? तो जो वैदिक काल में सेमिनार्स होते थे उसमें अगर बच्चों को एजुकेशन देना हो तो कौन से मेथड का यूज़ किया जाता था सम्मेलनों यानी कि सेमिनारों में?
कहानी विधि का किया जाता था, प्रश्नोत्तर विधि का किया जाता था, वाद विवाद, या ऑप्शन नंबर टू और थ्री दोनों। तो इसमें ऑप्शन नंबर फोर राइट रहेगा, दूसरा और तीसरा जो ऑप्शन है वो दोनों सही है। प्रश्नोत्तर विधि का यूज़ भी किया जाता था, प्रश्न पूछे जाते थे, उनका उत्तर दिया जाता था, या किसी टॉपिक पर गुरु या शिष्यों में या आपस में गुरुओं में या शिष्यों में क्या होता था, वाद विवाद होता था। तो सम्मेलन में इन दोनों मेथड्स का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता था वैदिक काल की एजुकेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल में गुरुओं के शिष्यों के प्रति कर्तव्य क्या थे? गुरु के क्या क्या कर्तव्य थे शिष्यों के लिए? तो नंबर एक है शिष्यों को उचित शिक्षा प्रदान करना, शिष्यों के आवास, भोजन व वस्त्र की व्यवस्था करना, शिक्षा से जुड़े संस्कार करवाना, और साथ में फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसमें भी ऑप्शन नंबर फोर ही राइट रहेगा, क्योंकि शिष्यों शिष्य जो होते थे वो गुरुओं के अंडर रहते थे और गुरुओं के भी कुछ कर्तव्य होते थे कि उन्हें खाना, भोजन, वस्त्र, उनके रहने की, स्वास्थ्य की, शिक्षा की, सारे के सारे शिक्षा से रिलेटेड संस्कार सब करवाना, ये किसके कर्तव्य थे? गुरुओं के कर्तव्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल में शिष्यों के गुरुओं के प्रति कर्तव्य। अब शिष्यों के भी कुछ कर्तव्य रहते हैं गुरुओं के लिए। तो ऑप्शन नंबर एक है गुरुकुल की सफाई करना, गुरुगृह की सफाई करना, शिक्षा पूर्ण होने पर अपने सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा देना, या ऑप्शन नंबर फोर उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर फोर राइट रहेंगे, गुरुकुल की सफाई करना, गुरुकुल, गुरु, गुरुगृह की सफाई करना, और शिक्षा जब ख़त्म हो जाती थी तो अपनी इच्छा अनुसार दान दक्षिणा, सॉरी गुरु दक्षिणा देना, ये सारे शिष्यों के क्या थे? कर्तव्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक कालीन शिक्षा कैसी होती थी? तो क्या मतलब किस तरह का क्या उसमें एक अलग से पॉइंट था? नंबर एक, शुल्क देना पड़ता था, पैसे देने पड़ते थे, फीस देनी पड़ती थी, निशुल्क थी, फ्री ऑफ कॉस्ट थी। नंबर थ्री, शुल्क या निशुल्क दोनों, मतलब किसी स्तर पर देना पड़ता था, किसी स्तर पर नहीं देना पड़ता था, ये उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर टू इसमें राइट रहेगा। हमने पहले भी पढ़ा है कि वैदिक काल में जो एजुकेशन होती थी वो फ्री ऑफ कॉस्ट होती थी, निशुल्क होती थी, है ना। अगर आपके पास बिल्कुल पैसे नहीं है गुरु दक्षिणा देने के बाद में गुरु दक्षिणा देनी होती थी, ठीक है, वो भी कंपलसरी नहीं था किसी के लिए। अगर किसी के पास बिल्कुल कुछ भी नहीं है तो वो फ्री एजुकेशन ले सकता था, है ना। लेकिन फिर भी कर्तव्य में हमने पढ़ा कि अपनी इच्छा अनुसार या अपनी सामर्थ्य अनुसार वो गुरु दक्षिणा दे ही देते थे, लेकिन गुरुओं की तरफ से कोई फीस या कोई चार्जेस जो हैं वो चार्ज नहीं किए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल में एक वेद का अध्ययन करने पर कौन सी डिग्री या उपाधि दी जाती थी? सनातन उपाधि दी जाती थी, वसु उपाधि दी जाती थी, रुद्र उपाधि दी जाती थी, या फिर आदित्य उपाधि दी जाती थी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा, वन राइट रहेगा, स्नातक उपाधि। अगर किसी ने एक विद्या का अध्ययन, सॉरी एक वेद का अध्ययन किया तो उसे स्नातक डिग्री दी जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में दो वेदों का अध्ययन करने वाले को कौन सी उपाधि दी जाती थी?
तो वह व्यक्ति जो दो वेदों का अध्ययन करता था उसे कौन सी उपाधि, स्नातक है, वसु है, रुद्र है या आदित्य है? तो ऑप्शन नंबर टू इसमें राइट रहेगा, वसु उपाधि दी जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में चारों वेदों का अध्ययन करने पर कौन सी उपाधि मिलती थी? वसु उपाधि है नंबर टू, रुद्र उपाधि है नंबर थ्री, आदित्य उपाधि है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऐसा कोई व्यक्ति या बालक जो चारों वेदों का अध्ययन कर लेता था उसे आदित्य उपाधि दी जाती थी। ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो इसमें राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक कालीन शिक्षा के प्रमुख केंद्र क्या थे? ऑप्शन नंबर एक तक्षशिला व काशी, ऑप्शन नंबर टू कैकय व प्रयाग, ऑप्शन नंबर थ्री मिथिला या ऑप्शन नंबर फोर उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी जितने भी चार पांच शिक्षा के केंद्र हैं ये वैदिक कालीन शिक्षा के प्रमुख केंद्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में क्षत्रिय बालकों को कितनी आयु में उच्च शिक्षा में प्रवेश मिलता था? ऑप्शन नंबर वन है आठ वर्ष, टू है नौ वर्ष, थ्री है दस वर्ष और फोर है बारह वर्ष। तो जो क्षत्रिय बालक होते थे वो जब गुरुकुलों में शिक्षा प्राप्त करने के लिए जाते थे तो जब वो दस वर्ष की आयु पूरी कर लेते थे तो उसके बाद उन्हें गुरुकुलों में एडमिशन मिलती थी। ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसमें राइट रहेगा, दस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल में स्त्री शिक्षा के लिए क्या बात सही नहीं है? तो वैदिक काल में ऐसी कोई बात है जो कि स्त्री शिक्षा के लिए अच्छी सही नहीं है? स्त्री शिक्षा सीमित थी। ऑप्शन नंबर टू अलग स्त्री या बालिका विद्यालय थे। ऑप्शन नंबर थ्री राजघराने व धनी वर्ग की स्त्रियों तक सीमित थी। ऑप्शन नंबर फोर है उपरोक्त सभी। तो क्या इनमें से बात सही नहीं है? तो स्त्री शिक्षा सीमित थी, ये तो सही है। राजघरानों व धनी वर्ग की स्त्रियों तक सीमित थी, ये भी सही है। अलग स्त्री या विद्यालय थे, ये बात सही नहीं है। वैदिक काल में ऐसा कोई भी गुरुकुल या अलग से कोई गुरुकुल नहीं था जहाँ पर सिर्फ स्त्री या बालिकाओं को ही शिक्षा दी जाती थी। तो ऑप्शन नंबर टू इसमें राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वैदिक काल की शिक्षा के अनुशासन में क्या शामिल था? जो डिसिप्लिन था उसमें क्या-क्या चीज़ों का जो है वो ख्याल शिष्यों को रखना पड़ता था। नंबर एक, ब्रह्मचर्य जीवन का पालन करना। नंबर दो, श्रृंगार ना करना। नंबर तीन, गुरुओं का सम्मान करना। और नंबर फोर, उपरोक्त सभी। तो इसमें भी ऑप्शन नंबर फोर ही राइट रहेगा, उपरोक्त सभी। उन्हें ब्रह्मचर्य जीवन व्यतीत करना पड़ता था और, और भी बहुत से अनुशासन थे जिनका पालन जो है उन्हें अपने शिक्षा काल में या उच्च शिक्षा काल में गुरुकुलों में करना पड़ता था। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो कि Vedic Education सिस्टम से रिलेटेड थे, जो कि आज हमने डिस्कस किए। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल Hp Amit Education को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.